नवश्कार दोस्तों, सभी दोस्तों का दिल से स्वागत है, आज पढ़ने पढ़ाने की बात नहीं करूँगा दोस्तों, आज पढ़ने पढ़ाने की बात नहीं करूँगा, आज बात करूँगा आपकी दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं सभी पहले सभी सभी स्टूडंट्स को सभी टीचर्स को युवा भावी टीचर्स को जो अभी अभी टीचर्स बने हैं उन सभी को और सभी भारत देश के अभी भावकों को और उनके साथ मेरे जैसे काम करने वाले अध्यापकों को मेरा नमस्ते प्यार भरा नमस्ते सभी दोस्तों के लिए आजाया हूँ दोस्तों कुछ मुद्दों को लेकर बात करूँगा जैसे कि आप सभी लोगों ने एक मुद्दा चला रखा है आप सभी जो यूवा वर्ग हैं उन्होंने एक मुदा चला रखा है Speak up for SSE and Railways Students दोस्तों मुदे की बात सिर्फ इतनी है कि गवर्मेंट सारे के सारे काम्स करते जा रही है अपने हिसाब से काम कर रही है सब चीजें अपने हिसाब से कर रही है बात सिर्फ इतनी है मेरे दोस्त फॉर्म भरवा लिया जा रहा है मैं बात करूँगा point to point कुछ points मैं आपके सामने लिखता हूँ for exams 2017 कुछ ऐसे exams 2017 में conduct होने थे अभी तक नहीं हुए फॉर्म भर दिये गए कुछ नहीं हुआ कुछ exams 2018 में conduct हुए लेकिन सर लगबग लगबग 800 दिन निकल चुके हैं आप लोगों ने किसी परकार का कोई results सो नहीं किया है आप मुझे एक बात बताईए आज टीवी पर क्या दिख रहा है मिडिया क्या दिखा रहा है मुझे ये बताईए क्या दिखा रहा है मिडिया जिससे किसी को कोई फरक नहीं पड़ता अरे मैं अगर उन सीजों को नहीं देखता हूँ तो मेरा काम चल जाएगा यार भूका थोड़ी मरूँगा ठीक है एक वो रिया चकरवती को पता नहीं चला लिया है पूरे ट्रेंडिंग में है उसके अलावा कोई निउस नहीं है गुमाफिरा के चाइना नहीं तो पाकिस्तान के दो एंकर बैठा लोगे आप अपने आसपास और बस उन से बकवास बाजी लगा कर रखिये तुम लोगों ने अगर सच में तुमें कुछ करना है अगर तुम सही में कुछ करना चाहते हो तो यार यूवा वर्क के लिए कुछ तो करो कुछ तो करो यूवा वर्क के लिए आप लोगों ने 2017 में एक्जाम लिया 2017 का रिजल्ट अभी तक आपने नहीं दिया 2018 में आपने SSE का एक्जाम लिया उसका आपने कोई रिजल्ट नहीं दिया ये दो चार एक वो डैथ रिपोर्ट चला रखी है सुसान सिंग राजपूत की हम भी मानते है कि यार उसके परिवार के साथ गलत हुआ है सब कुछ गलत हुआ है लेकिन क्या वो एक ही गुद्धा है पूरे भारत में चलाने के लिए आप लोगों के पास पूछता है भारत पूछता है भारत पूछता है भारत अरे भाई कुछ अच्छा पूछो भारत में क्या पूछता है भारत CBI जांच हो रही है उन सब चीजों की CBI जाच कभी बच्चों के paper के लिए करवाई है तुम ने CBI जाच कभी बच्चों के paper के लिए करवाई है आप लोगों ने बच्चों के paper leak हो जाते हैं ये क्या विमारी है यार ये leaking के क्या विमारी है लोग 15-15 लाक रूपए exam center पर मांगते हैं एक छोटे से बच्चे से जो विचारा युवा अभी वो जुसे 15 रुपए 15,000 के बारे में पता नहीं है उस बंदे से 50 तरीके से लोग आ जाते हैं 15, 15, 20, 20 लाग रुपए मांगने के लिए कि हम तुमारी नौकरी लगवाएंगे ऐसे लोगों को दोना यार फासी ऐसे लोगों के उपर आप का करो आप ऐसे लोगों के उपर ना आसर केस चलाओ सर if you are not going to do anything I'm telling you I'm telling you this kind of corruption will go ahead at a top level so what kind of working what kind of working in our in our fundamental and infrastructure is going on you should think about this सोचो तो सही यार मुझे एक बात बताओ लोग ना ब्राइब ले रहे हैं साफ सीधी ब्राइब है तुम्हें काम करो तुम्हें काम करो मुझे पास लाक रुपे दे दो मैं तुम्हें तुम्हारी नौकरी लगवा दूँगा बहुत सारी न्यूस देखते हैं 2 minute में 100 news अब 100 news में क्या है किसी ने कोई साप पकड़ लिया किस जगा पर उसको बता रहे है अरे भाई साब यार साप पकड़ लिया छोड़ो ना आप साप को क्या करना है किसी ने किसी को जूते मार दिये कोई किसी के सोटिंग हॉल में गुज गया उसकी बहुत जबर्दस पिटाई हुई उसको उसको गंजा कर दिया गया अरे यार क्या करना है एक आम आदमी को उन सब चीजों से यह तो बताओ क्या करना है he doesn't want anything he just want वो सिर्फ चाता है कि उसे सुभे और साम की डेली ब्रीड मिल जाए उसे सुर्फ सो वो सिर्फ चाता है कि उसकी पचीस से तीस और चालिस जजार की एक नौकरी मिल जाए और वो उसमें खुश है ठीक है वो अपने घर में दो दो समय की रूटी चाता है यह बड़े-बड़े ट्रेंडिंग्स जो माफियां है बहुत बड़े-बड़े जो वाइरल करते हैं वीडियोस को अज तक अर मुझे बताओ यार यह क्या मज़ाग लगा रहे है सबसे घिनोना एक एक निउस चैनल आज तक क्या है बाई क्या आज तक है मैंने तो आज तक मैं फिर क्या रहा हूँ, एक या दो दिन से कुछ नहीं होने वाला है, आपको इस मुहीम को लगबग-लगबग 10 से 15 और 15 से 20 दिन तक कंटेनेव चलाना होगा, फ्रॉड क्या हो रहा है आपके साथ, मुझे पताएंगे, फ्रॉड क्या हो रहा है आपके साथ, फ्रॉड आप अपनी बात पहुचा सकते हैं, गवर्मेंट को अच्छे नियम सिखा सकते हैं, आप ऐसे लोगों को ले जाकर बैठे हैं, जो की कंटीनियसली कोरोना का बहाना कर रहे हैं, अब मुझे एक बात बताईए सर, हमें भी घर में काम हैं, सबको दोर उटी चाहिए, कोरोना तो मारत मारता मारेगा साब, भूग पहले मार देगी, ये याद रिखिएगा, ठिक है, हर किसी को, हर किसी को काम की जरुरत है, और आप लोग इस तरीके से खिलवार कर रहे हैं, सर 90,000 वेकेंसी निकाली आपने रेलवे में, 90,000 वेकेंसी आपने रेलवे में निकाल दी सर, मुझे बात बताईए, इस 90,000 वेकेंसी को प्राप्त करने के लिए, लगबग लगबग 1.08 करोड लोगों ने फॉर्म बराता, सर, पांसो से हिंटू करो ना, सर, 14 अरब के आसपास पैसे रुपे होते हैं, सर, क्या बात कर रहे हैं, वो पैसा कहा है, सर, आप लोग सिर्फ पैसा ल लोड़ आठ लाक लोग या आठ अजार लोग भी ऐसी है, अजार लोग भी अगर फॉर्म बढ़ते हैं, तो यह समझ लीजिए, सर, कि वेकेंसी की कितनी जरुवत है, बीरुजगारी कितनी बड़ी है, हर इंसान, हर युवा किस तरीके से नौकरी पाने के लिए, जत्तो ज हैं, हर मीडिया चैनल कुछ ना कुछ बक्वास बताए जा रहा है, पूरे दिन उसके बक्वास चलती है, टिक है, मैं किसी सरकार के उपर अंगुली नहीं उठा रहा हूं, सारी सरकार अपनी जगा ठीक है, लेकिन साफ सीधी बात है सर, जब आप युवाओं के भविशे से खेलेंगे, तो फिर कोई नहीं सुनेगा, सब लोग कोई ना कहीं अपना अपना जीवन सेफ करना चाते हैं, वो दोस हमें की रोटी खाना चाते हैं, उनको लगता है कि वो भी गवर्मेंट के, हाइंडियन गवर्मेंट के सदश्य बन सकते हैं, कोई क्यों खिलोने लेकर हम भी खड़े हैं, गुरु जाश्रम लेकर खड़े हैं ताकि बच्चों को स़स्ती एज्यूकेशन दे सकें, ये मार्केट के अंदर जो 20-20,000-15,000 रुपए में जो ये मार्केट के अंदर value चलती हैं, तीन-टीन सब्जक थे हम उसे 5-6,000 में इसलीए available कर रवा रहे लेकिन उसको पढ़ाएंगे बस इसी मुहीम को हमने भी आगे बढ़ाया आज ऑनलाइन के सारे जितने भी बड़े दिगज प्लेटफॉर्म्स हैं उनके अंदर हम भी एक छोटा सा हिस्सा बनना चाहते हैं ठीक है लेकिन सर इस तरीके से युवाओं के भविशे से तो मत खेल है हर कोई वेक्ति पड़ा लिखा है वो कुछ बनना चाहता है अब बताईए फॉर्म आप लोगों ने भरवा दिये पैसे आप लोगों ने ले लिए एक्जाम्स कंड़क्ट नहीं होते हैं यह बताईए एक 2016 के अंदर या 2017 के अंदर मुझे कंफॉर्म डेट याद नहीं है एक रेलवे का फॉर्म भरा गया था जिसमें सर्थ थाउजन रुपीज मांगे गये थे और यह कहा गया था कि आपके 600 रुपे लगेंगे और 400 रुपे आपको वापस मिल जाएंगे वो फंडिंग कहा है जर वो वापस मिलने वाले 400 रुपे आज तक मेरे अकाउंट में नह गया थोड़ा सोचिए सर हर किसी चीज के ऊपर यह यह मन की बात मैं मानता हूं सर आप आप आदर्णिय मोदी जी बहुत हम सब युवा आप से बहुत इंस्पायर होते हैं आप बहुत काम करते हैं आप भलाई के लिए अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन सर यह बात बहुत अपने एक्वेयर नोफ यह वसdal रहे हैं कि अपनी लेकिन बशेवसर में उन्होंने एक भी वी पेपर रहे हैं लेकिन डूशे उन्हों नहीं किया एक भी एक बीसार तक कैसे चलेगा तो मुझे सबसे हाद जोड़कर विंती है कि अपनी लेंगविज पर आप बिल्कुल कंट्रोल रखिएगा सारे के सारे यूवा वर्ग जो हैं सारे स्टूडेंट्स जो हैं आज आप जो मुहीम चला रहे हैं वो काबिल तारीफ है मैं इसकी तारीफ करता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि कई ना कई आप अपने शब्दों की गरीमा को जब खोते हैं तो कई ना कई आप अपना लहजा खोते हैं तो मैं ये चाहता हूँ कि आप अपने शब्दों के साथ बिल्कुल भी किसी परकार का कोई सैक्रिफाइज ना करें आप अपने शब्दों की गरीमा को बनाई रखें और अपनी request government तक जरूर पहुंचाएं हम सब की इज़त करते हैं चाहे state government हो चाहे central government हो सर government का दोस्ट अपने आप जगा पर है आप अपने इस तर पर अच्छा काम कर रहे हैं आपके नीचे काम करने वाले लोग भरस्ट हैं हम किस पर विश्वास करें सर अमिट सापर हमने विश्वास कर लिया मोदी पर हम विस्वास कर लेते हैं चलिए एक दो अच्छे नेता हैं जिनके उपर हम विस्वास कर लेकिन आपकी चैन के उपर भरोसा कौन करे सर ये तो बताईए चैन के उपर भरोसा कौन करे सर आपने 370 हटाया बहुत अच्छी बात है आपने 35A हटा दिया बहुत बढ़ि के लिए क्या कर रहे हैं आज तक इंडिया 2020 एंडी टिवी री पबल्लिक भारत री पबलिक इंडिया सर यह Page जितने भी मेडिया चैनल्स हैं र्ज कोई ना कोई बक्वास उठाकर डाते हैं समीशे की निउस बतादेंगे कुत्तों की निउस बता देंगे किसी फरजी निउस को उठाकर दस बार चला लेंगे रिया चकरवती से तो पता नहीं कितने लोगों की साधी करवाएंगे वो बिचारे उनको देख देख की परेशान हो गए ठीक है वो आदे ज़्यादा उसको देख कर ही कि अपना दिल बहलाते हैं मुझे एक बात बताओ सर आप ये बताओ ये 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 मुद्दा कब खतम करेंगे आप सीबी आई जाच करवाओना सर दो चार को अंदर डालो ना दो चार को फासी दो ना सर टिक है अपने आप सब कुस लाइन पर आ जाएगा सर टिक है जर सारे कॉम्पंसेशन की बात हो गई कभी आपने सोचा है यूआ वर्क का क्या होगा ये बिचारे जो लोग बिचारे पूरी मैनत से अपना काम कर रहे हैं उनका क्या होगा इतनी मैनत एक स्टूडेंट सर 10 से 12 घंटे और 15 घंटे तक पढ़ता है आप लोग 500 पत की वैकेंसी निकालो ना सर तो 50 लाग लोग फार्म बढ़ते हैं आप ये बताईए वो 50 लाग लोग जो फार्म बढ़ रहे हैं उसके उपर से रह 500 पोस्ट हैं तो आप ये सोच कर देखे सर बाकी सर में सर सारे के सारे लोग पकोड़ा तलेंगे सर ना UPA गवर्मेंट ने कुछ उखाड़ा है ना आपकी NDA गवर्मेंट कुछ उखाड़ रही है और ना BJP ठीके सर कुछ करना है तो ऐसा इंफ्रास्ट्रेक्चर तयार कीजिए मैं मानता हूँ लॉग डाउन है लॉग डाउन यार कोरोना अपनी जगा पर है सर पांच महीने हो चुके हैं लोग घर पर बैठे हैं करोडों लोगों की नौकरियां चली गई है लोगों को नौकलियां देना तो बहुत दूर प्राइविट में थो हम वैसे भी विश्वास नहीं करते हमें तो पता है कि हमारा काम जब तक चल रहा है तब तक चल रहा है उसके बाद क्या लेकिन गवर्मेंट पर तो कम से कम बरुशा कर सकते हैं लेकिन अगर government भी इस तरीके से काम करने लगेगी तो फिर कहां जाएगा देश का युवा सर ये तो बताईए कहां जाएगा वो देश का युवा किसे जाकर वो हाथ फेल आए कहां जाकर वो request करे ठीके सर तो बस यही आप से मैं विंती करता हूँ करपया करके सारे के सारे युवाओं से विंती है सारे अभी भावकों से विंती है सारे टीचर से विंती है कि वो कम से कम 15-20 दिन तक ये काम करते रहें तब कहीं जाकर उनकी ये मुहीम तयार रहेगी यह मुहिम कही ना कही जाकर उन्हें फाइदा पहुचाएगी टिक है एक दिन ट्रेंडिंग में आ जाने से वर्ल डेवल पर आ जाने से आप ज्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे और देखिए अब डिवाइड करने की कोसिस भी हो रही है से ने क्या किया आपने जैसे यह ट्रेंड चलाया दुनिया में नंबर वन चल गया अरे अट नौ मईने हो गए बहुए रिट की तइällी कर रहे हैं लोग दो-दो साल हो गए है, फर्स्ट ग्रेट से पहले से जो वेकेंसी निकल गई, जिसके रिजल्ट आ गए, जिनकी पोस्टिंग तक होने को तयार है, वो बच्चे, वो बिचारे रीट की तैयरी कर रहे थे सर, अभी तक रीट नहीं हुई है सर, कुछ इंस्टिट्यूट्स के ट स्टूडेंट की एक कौम से, शब्दों पर अपना नियंतरन रखें, और अपने पूरे दिल से इस मुहीम को चलाए रखें, कोसिस यही है, गुरु जास्रम भी इस मुहीम में सामिल हुआ है, कि कई ना कई, कई ना कई, हम आपकी बात को एक मुद्दा बना कर आगे सके, बस आप लोगों से इतना ही कहना चाहूँगा, कि अपनी मुहीम को चलाए रखेंगा, एक दिन से कुछ नहीं होता, बस गवर्मेंट को हमारे सामने जुकना होगा, उन्हें डिस्सिजिन लेने होंगे मेरे बच्चे, जैश्री किष्णा, सब को राम राम